Hello friends, welcome back to Edu Hub. Edu Hub online classes के अंदर आपका स्वागत है दोस्तों। आज का जो हमारा टॉपिक है फ्रेंड वो है Microsoft Office. Microsoft Office का ये पार्ट टू है। पार्ट वन मैंने ऑलरेडी जो है कंप्यूटर क्लासेस, कंप्यूटर नॉलेज के अंदर आपको मिल जाएगा, ठीक है। Edu hub online classes में जाएंगे, फिर आपको कंप्यूटर नॉलेज का जो एक प्लेलिस्ट है उसके अंदर आपको इसका पार्ट वन मिल जाएगा। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं पार्ट टू जो है Microsoft Office, ठीक है। Microsoft Office के अंदर आज हम देखेंगे कि how to delete a file, आप किसी भी फाइल को डिलीट कैसे कर सकते हैं। तो मेन्यू बार में फाइल ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे, ठीक है। हम जाएंगे मेन्यू बार में, मेन्यू बार में हमें मिलेगा फाइल ऑप्शन। फाइल ऑप्शन में हम क्लिक करते हैं, pull down menu, pull down menu आएगा। जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो मेन्यू है वो पुल डाउन होगा। पुल डाउन होने के बाद में हम ओपन पे क्लिक करते हैं। किस पे? हम ओपन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो जिस फाइल को हमें डिलीट करना है हम उस फाइल को ओपन कर लिया, हमने सेलेक्ट कर लिया है। अब हम क्या कर रहे हैं, राइट क्लिक करके डिलीट ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, ठीक है। और फाइल डिलीट हो जाती है और वो फाइल जो है वो रिसाइकल बिन में चली जाती है, ठीक है। तो अभी हमने क्या देखा friend, how to delete a file, आप किसी भी फाइल को कैसे डिलीट कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, मेन्यू बार में जो है फाइल ऑप्शन में क्लिक करते हैं। मेन्यू बार में हम जाएंगे और हम फाइल ऑप्शन में हम क्लिक करते हैं। पुल डाउन होगा मेन्यू और पुल डाउन होने के बाद में जो है ओपन होगा, ओपन आएगा वहाँ पे। हम उस फाइल को ओपन पे क्लिक करके फाइल पहले हम ओपन कर लेंगे। जैसे ही वो फाइल ओपन हो गया तो हम राइट क्लिक करके डिलीट करेंगे तो वो फाइल जो है वो डिलीट हो जाएगी और वो रिसाइकल बिन के अंदर चली जाएगी वो फाइल, ठीक है फ्रेंड। तो ये क्लियर हो गया आपको कि how to delete Microsoft Office के अंदर हम how to delete a file, एक जो Ms word है उसको हम कैसे डिलीट कर सकते हैं। नेक्स्ट है undo and redo option. Undo and redo option ये बहुत इंटरेस्टिंग ऑप्शन होता है फ्रेंड। इसमें क्या होता है कि आपने जो भी काम किया है उस काम को आप क्विक रिव्यू, क्विक डिलीट कर सकते हो या वापस से आप उस काम को सही भी कर सकते हो, ठीक है। देख होता क्या है कि हम जल्दी जल्दी काम करते हैं, करते करते कुछ काम गलत हो जाता है तो हम उस काम को कंट्रोल जेड के थ्रू अंडू कर सकते हैं और कंट्रोल वाई के थ्रू हम उसको रीडू भी कर सकते हैं। तो देखो इस चीज़ को, ये काम मिलेगा आपको टूल बार में अंडू के बाद अंकित छोटे छोटे तीर के निशान होते हैं, उस पर क्लिक करते हैं, हाल ही में किया गया कार्य उसे हम अंडू कर सकते हैं, ठीक है। और जिस काम को हमने अंडू किया उसी काम को हमें वापस वापस जो है रीडू भी कर सकते हैं। जिसको हमने अंडू किया है उसको हम रीडू भी कर सकते हैं। तो ये अंडू और रीडू का जो ऑप्शन है इन्हीं चीज़ों के लिए यूज आता है। जो भी काम अभी हाल ही में किया है, सेव होने से पहले सेव नहीं किया हो अगर हमने, उस काम को हम चेंज कर सकते हैं इसमें, ठीक है। नेक्स्ट हम देख रहे हैं print a file, how to print a file. तो इसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, मेन्यू बार में फाइल ऑप्शन पर हम क्लिक करेंगे, ठीक है। जैसे हम क्लिक करेंगे तो जो मेन्यू है वो पुल डाउन होगा। पुल डाउन होने पर यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा प्रिंट, तो हम उस प्रिंट ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। फिर प्रिंट डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। उसमें बाय डिफ़ॉल्ट जो है वो पोर्ट्रेट मोड के ऊपर प्रिंट आता है, उसको आप पोर्ट्रेट या लैंडस्केप मोड अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं।
फिर हम अपने अकॉर्डिंग ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं और फिर हम पेज को प्रिंट कर सकते हैं। देखो क्या होता है, print a file, how to do print a file. तो इसके लिए आपको क्या करना है, एक जो है आपको जो वर्ड की जो फाइल है आपने उस पर जो काम किया है, या तो आप किसी फाइल को ओपन कर सकते हो कंट्रोल ओ करके, या फाइल मेन्यू में जाके ऑप्शन पे क्लिक करके, ठीक है, या फिर अगर आपके आपने जो फाइल पे आप अभी रिसेंटली काम किया है उस फाइल को आप प्रिंट देना चाहते हो, तो आप क्या करोगे दोस्तों, जैसे ही उस फाइल को प्रिंट देना चाहते हो तो आप करोगे फाइल ऑप्शन पे क्लिक करोगे, ठीक है। जैसे ही आपने फाइल ऑप्शन पे क्लिक किया तो जो वो मेन्यू है वो पुल डाउन होगा। जब मेन्यू खुल गया तो उसके अंदर आपको प्रिंट का ऑप्शन सेलेक्ट करना है, ठीक है दोस्तों। तो वहाँ पे आपने प्रिंट का ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया। जैसे ही आपने वो प्रिंट का ऑप्शन सेलेक्ट कर लिया, फिर प्रिंट जो है डायलॉग बॉक्स के ऊपर वहाँ पे जो है प्रिंट पे क्लिक करते ही जो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। जैसे ही आपने प्रिंट बटन पे क्लिक किया तो एक ऐसा जो है डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। इसमें क्या होता है, बाय डिफॉल्ट जो पे, पेज होता है वो पोर्ट्रेट मोड पे होता है, ऐसे लंबे पोर्ट्रेट मोड में होता है, ठीक है। उस मोड को आप चेंज कर सकते हो अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। आप चाहते हो कि आपको लैंडस्केप में निकालना है, आपको पोर्ट्रेट में निकालना है, ठीक है। फिर आपको जो पेज की साइज को जूम इन जूम आउट करना है, पेपर सेलेक्ट करना है, आपको कौन सा पेपर आपको प्रिंट देना है, प्रिंटर सेलेक्ट कर सकते हो आप इसके अंदर। तो इसमें बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं फ्रेंड, ठीक है, कि आपको कौन, कौन सा प्रिंटर सेलेक्ट करना है, कैसा पेज लेना है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जैसे आप सेट कर लोगे, उसके बाद आप जैसे ही प्रिंट बटन पे क्लिक करोगे फ्रेंड, तो ये जो है सॉफ्टवेयर जो आपके हार्डवेयर को कनेक्ट कर लेगा और जो है आपका जो पेपर है, जो फाइल आपने प्रिंट पे दिया है वो फाइल आपके प्रिंटर के थ्रू प्रिंट आउट निकल जाएगा, ठीक है। उस प्रिंटर को पहले आपको उस कंप्यूटर के अंदर उसके ड्राइवर को इंस्टॉल करना पड़ेगा। जैसे ही वो प्रिंटर आपके ड्राइवर में इंस्टॉल रहेगा, उसी प्रिंटर से आपके कंप्यूटर आपका जो सॉफ्टवेयर है उसको कमांड देगा और आपका जो पेपर है वो प्रिंट निकल जाएगा दोस्तों। क्लियर है? तो how to print a file, उसके लिए आपको मेन्यू बार में फाइल मेन्यू में क्लिक करना है और जैसे आप फाइल मेन्यू में क्लिक करेंगे तो आपका जो पुल मेन्यू है वो पुल डाउन होगा और पुल डाउन होने के बाद में वहाँ पे आपको प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। प्रिंट का ऑप्शन पर मिलने के प्रिंट का ऑप्शन मिलेगा, उसमें जैसे आप क्लिक करोगे तो वहाँ पे एक पोर्ट्रेट मोड ओपन होगा और उस मोड में आप अपने अकॉर्डिंग जो है ऑप्शन को सेलेक्ट करके प्रिंट दे सकते हो। क्लियर हो गया दोस्तों? अभी हमने क्या क्या देखा, how to delete a file, आप डिलीट कैसे कर सकते हो एक फाइल को, तो उसके लिए आपको क्या करना है, मेन्यू बार में फाइल ऑप्शन में क्लिक करना है, फिर जैसे ही पुल डाउन होगा वहां से आपको फाइल ओपन करना है। जैसे जिस फाइल को आपने सेलेक्ट कर लिया है दोस्तों, ठीक है, उस फाइल को आप राइट क्लिक करके डिलीट का ऑप्शन आएगा और उससे आप डिलीट कर सकते हो। जैसे ही आपने किसी भी फाइल को डिलीट कर लिया, वो फाइल जो है आपके रिसाइकल बिन में चली जाती है, ठीक है। जैसे आपने कोई भी फाइल डिलीट किया है वो फाइल वो फाइल जो आपके रिसाइकल बिन में चली जाती है।
दूसरा है अंडू और रीडू का ऑप्शन। अंडू और रीडू का ऑप्शन क्या है, टूल बार में अंडू के बाद अंकित जो छोटे-छोटे तीर के निशान होते हैं उन पर क्लिक करके हाल ही में किया गया जो कार्य है उसे हम अंडू कर सकते हैं। ठीक है, जिस कार्य को अंडू किया गया है वह सही नहीं है तो उसे वापस हम रीडू भी कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, ये क्लियर हो गया। दूसरा है प्रिंट अ फाइल। हम कैसे किसी भी फाइल को प्रिंट दे सकते हैं, तो उसके लिए भी हमें मेन्यू बार में फाइल ऑप्शन को सेलेक्ट करना पड़ेगा। जैसे ही हमने मेन्यू बार में फाइल ऑप्शन को सेलेक्ट कर लिया दोस्तों, उसमें हमारे पास प्रिंट का ऑप्शन आएगा। हम प्रिंट के ऑप्शन में क्लिक करेंगे, फिर हम अपने अकॉर्डिंग अपनी सेटिंग्स को सेट करेंगे कि हमें पेज कैसा चाहिए, हमें कैसी सेटिंग चाहिए। इन सब चीज़ को सेट करने के बाद हम प्रिंट पे क्लिक करेंगे और हमारा पेज जो है वो प्रिंट होके आ जाएगा। नेक्स्ट हम बात करते हैं टेक्स्ट को सर्च करना, how to search a text. तो उसके लिए हम एडिट मेन्यू में फाइंड पर क्लिक करते हैं। ठीक है, फिर फाइंड बॉक्स में जो, अ, फाइंड बॉक्स में जो एन हो जाता है उसमें टेक्स्ट लिखते हैं। फाइंड बॉक्स में जो ओपन हो जाएगा ना फ्रेंड, उसमें हम क्या लिखेंगे, टेक्स्ट लिखेंगे। ठीक है, फाइंड नेक्स्ट में क्लिक करेंगे और जो है टेक्स्ट को फाइंड कर सकते हैं। देखो क्या होता है ये, इसकी मैं आपको चीज़ बताता हूँ। टेक्स्ट को फाइंड सर्च करना, जैसे आपने कोई डॉक्यूमेंट लिख रखा है, आपने अभी कोई डॉक्यूमेंट लिखा हुआ है या आपने कोई डॉक्यूमेंट ओपन कर रखा है, ठीक है, अब आप चाहते हो उसमें से कोई वर्ड जो है या कोई टेक्स्ट जो है उसको फाइंड करना, तो आप क्या करोगे, कंट्रोल एफ एक बटन आता है फाइंड के लिए, एफ बटन यूज करोगे तो आप कंट्रोल एफ के थ्रू भी जा सकते हो, this is a shortcut way. और दूसरा जो है वो फाइल मेन्यू में जाओगे और फाइल मेन्यू के अंदर, नहीं सॉरी एडिट मेन्यू में जाओगे और एडिट मेन्यू के अंदर यहाँ पे आपको फाइंड का बटन मिलेगा। ठीक है, आप उसमें क्लिक करोगे, जैसे आपने क्लिक किया तो एक ऐसा छोटा सा डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा और यहाँ पे जो है आप अपने जो टेक्स्ट को टाइप करोगे। जैसे ही आपने जो टेक्स्ट टाइप किया और आपने फाइंड क्लिक किया, उस फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करते ही जो है आपका जो टेक्स्ट या आपका जो वर्ड या आपका जो सेंटेंस है वो फाइंड कर लेगा सॉफ्टवेयर। ठीक है, और वो ऐसा नहीं कि वो एक बार करेगा, अगर वो जो टेक्स्ट आपने बहुत बार लिख रखा है तो वो आपको सारी जगह पे लेके जाएगा। ठीक है, मतलब इस पूरे डॉक्यूमेंट के अंदर अगर आपने वो जहां जहां पे वो फाइल लिख रखी है वो आपको सारे चीज़ों पर ब्लिंक करेगा, सारी चीज़ों पे वो टेक्स्ट वो जो है आपको लेके जाएगा। ठीक है, तो ये सिंपल सा वे है कि किसी भी टेक्स्ट को आप अपने जो है वर्ड के अंदर कैसे सर्च कर सकते हो। क्लियर। फिर बात आती है टेक्स्ट को फाइंड एंड रिप्लेस करना। जब आपने किसी टेक्स्ट को फाइंड कर लिया है, जैसे सपोज करो आपने पूरे एक, एक एग्जांपल लेते हैं हम कि आपने पूरे एक लेटर, एक टाइप, पूरा लेटर टाइप किया है, उसके अंदर आपने कहीं पे गूगल लिख रखा है। क्या लिखा है फ्रेंड? गूगल लिख रखा है। ठीक है, तो आपने पहले उस फाइंड किया, आपने गूगल जो है वो 15 बार लिख रखा है। कितनी बार लिखा है? 15 बार आपने एक लेटर के अंदर गूगल 15 बार लिख रखा है। ठीक है, अब आप चाहते हो कि मैं उस गूगल की जगह पे लिख दूं याहू डॉट कॉम। ठीक है, अभी आपका लिखा होता है गूगल, अब आप चाहते हो मैं वहां पे लिख दूं याहू डॉट कॉम। तो अब आप क्या करोगे, तो आप अलग अलग आप क्या करोगे, इतने बड़े पेपर के ऊपर फाइंड नहीं कर सकते हो कि कहाँ पे ये लिखा हुआ है। तो आपने कंट्रोल एफ किया और आपने गूगल लिख के सर्च किया। जैसे आपने कंट्रोल एफ करके गूगल लिख के, गूगल लिख के सर्च किया तो आपको जहाँ जहाँ पे गूगल लिखा हुआ है वो फाइंड करके बता दिया उसने। अब आपके पास रिप्लेस का ऑप्शन आता है। रिप्लेस में आपने लिख दिया याहू डॉट कॉम, ठीक है, और आपने रिप्लेस या रिप्लेस, अगर आपको एक बार एक ही जगह रिप्लेस करना है तो आप यूज करेंगे रिप्लेस का, और अगर आपको सारे चेंज करने हैं तो आप यूज करेंगे रिप्लेस ऑल का, ठीक है। और जैसे ही आप रिप्लेस ऑल पे क्लिक करेंगे दोस्तों तो ये आपका जो सारा सारा जो वर्ड लिखा हुआ था Yahoo dot com, Google dot com, अब ये गूगल से याहू में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। ये मैंने आपको एक एग्जाम्पल देकर समझाया है जिससे आपको समझने में बहुत आसानी होगी दोस्तों। तो ये फाइंड और रिप्लेस का काम कैसे करता है, पहले आप किसी भी टेक्स्ट को फाइंड कर सकते हो और बाद में आप उस टेक्स्ट को रिप्लेस कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। एडिट मेन्यू में हम रिप्लेस पे क्लिक करते हैं, जिस टेक्स्ट को हटाना है हम वह लिखते हैं, रिप्लेस बॉक्स के अंदर उसे हम लिखते हैं और जिसे रिप्लेस करना है फिर फाइंड टेक्स्ट में क्लिक करते हैं और हम उसको रिप्लेस कर देते हैं। रिप्लेस बॉक्स के अंदर हम उस वर्ड को लिखेंगे जिस वर्ड से हमें उस फाइंड, फाइंड जो टेक्स्ट है उसको रिप्लेस करना है। यही समझाना चाह रहा है। ये मेन्यू कहाँ मिलेगा आपको, ये मिलेगा आपको एडिट मेन्यू में। एडिट मेन्यू में आपको रिप्लेस पर क्लिक करना है, जिस टेक्स्ट को हटाना है पहले तो वो लिखोगे आप, ठीक है। आपको गूगल हटाना है तो पहले आप गूगल को लिखोगे, फिर नीचे रिप्लेस बॉक्स आएगा, रिप्लेस बॉक्स के अंदर आप उस चीज़ को लिखोगे जिससे आपको उसको रिप्लेस करना है दोस्तों, ठीक है। फिर आपको या तो रिप्लेस करना है या रिप्लेस ऑल करना है, उन सब पे आप क्लिक करके ये चीज़ें कर सकते हो दोस्तों। फिर है टेक्स्ट का जो है केस में परिवर्तन करना। जो भी टेक्स्ट होता है दोस्तों उसके केस में परिवर्तन करना, मतलब केस क्या होता है फ्रेंड, जो वर्ड हमने लिखा है, सपोज करो हमने लिखा है गूगल, तो गूगल का जो जी है वो छोटा है कि बड़ा लिखे हम, ठीक है। जो पहला टेक्स्ट होता है उसके केस में परिवर्तन करना। तो देखो इसको हम समझते हैं, किसी टेक्स्ट के केस को अपर केस यानी कैपिटल लेटर, लोअर केस यानी स्मॉल लेटर या टाइटल, टाइटल केस यानी पहला लेटर कैपिटल और बाकी के स्मॉल लेटर में चेंज कर सकते हैं हम, ठीक है। अगर हमने कोई भी टेक्स्ट लिखा है फ्रेंड, उसके हम केस को अपर केस, लोअर केस में या टाइटल केस के अंदर हम उसको चेंज कर सकते हैं दोस्तों। जिस टेक्स्ट को केस में हमें परिवर्तन करना है उसे हम सेलेक्ट करते हैं और फिर मेन्यू बार में जो है फॉर्मेट पे हम क्लिक करते हैं, ठीक है। फिर जो है हम मेन्यू बार के फॉर्मेट में हम क्लिक करेंगे। टेक्स्ट का जो केस है उसको हम कैसे चेंज कर सकते हैं, उसको हम अपर केस में कर सकते हैं, लोअर केस में कर सकते हैं या हम टाइटल केस में कर सकते हैं। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा दोस्तों, जिस टेक्स्ट के केस में परिवर्तन करना है उसे हम सेलेक्ट करेंगे, फिर मेन्यू बार में हम फॉर्मेट पर क्लिक करेंगे और चेंज केस में क्लिक करके किस कोई भी ऑप्शन का हम चयन कर सकते हैं दोस्तों। देखो Ms word के अंदर सबसे बड़ी चीज़ क्या होती है, जिस भी वर्ड, जिस भी डॉक्यूमेंट में हमें कोई भी चेंज करना पड़ता है ना दोस्तों, तो हमें पहले उस चीज़ को सेलेक्ट करना पड़ता है।
जैसे ही हम उस चीज़ को सेलेक्ट कर लेते हैं दोस्तों, उसके बाद जो है वो चीज़ पे हम कोई भी फॉर्मेटिंग जो है इंक्लूड कर सकते हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ता है, पहले हम किसी भी चीज़ को सेलेक्ट करेंगे चेंज करने के लिए। क्लियर है दोस्तों? तो हमने अभी तक क्या क्या पढ़ा है एक बार हम इसको देख लेते हैं। हमने पढ़ा ही टेक्स्ट को सर्च कैसे कर सकते हैं। टेक्स्ट को सर्च करने के लिए आपको एडिट मेन्यू में फाइंड पे क्लिक करना पड़ेगा और फाइंड पे जैसे क्लिक करोगे तो एक बॉक्स ओपन होगा। उस बॉक्स के अंदर आपको अपना एक जो है टेक्स्ट लिखना पड़ेगा और जैसे ही लिख दिया आपने और सर्च पे क्लिक करोगे तो वो टेक्स्ट जो है वो फाइंड कर लेगा। क्लियर? दूसरा है टेक्स्ट को फाइंड एंड रिप्लेस करना। एडिट मेन्यू में जैसे हम रिप्लेस रिप्लेस पे क्लिक करेंगे तो डायलॉग बॉक्स ओपन होगा। जिस टेक्स्ट को हमें हटाना है पहले हमें वो टेक्स्ट लिखना पड़ेगा, फिर नीचे रिप्लेस बॉक्स के अंदर हमें उस टेक्स्ट को लिखना पड़ेगा जिस टेक्स्ट को हमें रिप्लेस करना है। ठीक है, उसके बाद हम जैसे या तो उसको रिप्लेस करेंगे तो वो एक बार टेक्स्ट को चेंज करेगा और रिप्लेस ऑल करेंगे तो सारी जगह पे वो टेक्स्ट को चेंज कर देगा। फिर हम देखते हैं टेक्स्ट का केस में परिवर्तन। टेक्स्ट, किसी भी टेक्स्ट को हम अपर केस यानी कैपिटल लेटर, लोअर केस यानी जो स्मॉल लेटर, एक टाइटल केस जिसमें पहला लेटर कैपिटल और बाकी के लेटर को स्मॉल बना सकते हैं। ठीक है, अब ये कैसे होता है दोस्तों, इसको हम चेंज कर सकते हैं। मैं इसमें क्या करना होगा, इसमें हमें जो है मेन्यू बार को सेलेक्ट करें, जिस पहले तो हमें जो टेक्स्ट को सेलेक्ट करना पड़ेगा जिसको हमें चेंज करना है दोस्तों। फिर हम मेन्यू बार में फॉर्मेट पे क्लिक करते हैं। किसमें, फॉर्मेट में क्लिक करते हैं। चेंज केस में क्लिक करके कोई भी ऑप्शन का चयन कर सकते हैं। फिर हम क्या करेंगे, चेंज केस में क्लिक करेंगे और हम कोई भी जो ऑप्शन है हमारा उसको हम सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, फिर हम देखेंगे सेंटेंस केस। ये क्या होता है, वाक्य का प्रथम अक्षर बड़ा और बाकी का अक्षर छोटा हो जाएगा। ये हम केस से रिलेटेड ही पढ़ रहे हैं। अभी हमने पढ़ा कि हमने फॉर्मेट में केस में क्लिक किया, ठीक है, ये देखो हमने क्या किया कि फॉर्मेट पर क्लिक किया, ठीक है, मेन्यू बार में जो फॉर्मेट है उसमें क्लिक किया और चेंज केस में हमने क्लिक कर दिया। इसके बाद हमारे पास ऑप्शन आने लगे, देखो धीरे धीरे कौन से ऑप्शन आया, पहला सेंटेंस केस। इसमें क्या हो गया, वाक्य का जो प्रथम अक्षर है वो बड़ा और बाकी के सब अक्षर क्या हो जाएंगे, छोटे हो जाएंगे। हमने कोई सेंटेंस लिख रखा है उसमें वाक्य का जो पहला अक्षर है फ्रेंड वो तो कैपिटल हो जाएगा और बाकी सब छोटे हो जाएंगे, उसको कहते हैं सेंटेंस केस। ठीक है, अब लोअर केस, लोअर केस में क्या होगा कि सारे अक्षर जो है वो स्मॉल लेटर में परिवर्तन हो जाएगा। ठीक है, अब इस सेंटेंस केस में पहला लेटर कैपिटल हुआ था दोस्तों, समझना ध्यान से इस चीज को, लेकिन लोअर केस में सारे के सारे लेटर ही आपके स्मॉल में हो गए हैं।
फिर हम बात करते हैं अपर केस। अपर केस में क्या होगा दोस्तों, सारे के सारे जो भी लेटर हैं आपके वो कैपिटल लेटर में परिवर्तित हो जाएंगे। सारे के सारे लेटर, सारे के सारे लेटर जो है वो अपर केस मतलब कैपिटल लेटर में परिवर्तित हो जाएंगे। फिर आता है टाइटल केस। टाइटल केस क्या होता है, वाक्य का प्रथम अक्षर होगा जो कि कैपिटल लेटर में होगा। ठीक है, जो टाइटल केस होगा फ्रेंड वो वाक्य का जो पहला अक्षर है उसको कैपिटल कर देगा और बाकी स्मॉल। फिर देखो एक सेंटेंस की बात नहीं हो रही है, इसमें केवल एक वर्ड की बात हो रही है। जो पहला वर्ड होगा उसको कैपिटल, फिर आपने दूसरा वर्ड लिखा उसमें भी पहला लेटर कैपिटल, फिर आपने तीसरा लेटर लिखा उसमें भी फर्स्ट लेटर कैपिटल। यानी अगर आप पूरे सेंटेंस की बात करोगे तो उस पूरे सेंटेंस के अंदर पहला लेटर कैपिटल, फिर, फिर स्पेस के बाद फिर पहला लेटर कैपिटल, फिर स्पेस के बाद पहला लेटर कैपिटल, ऐसे हो जाएगा। इसको बोलते हैं टाइटल केस। ठीक है, फिर आप बात करोगे टोगल केस की। टोगल केस में क्या होगा, कैपिटल में लिखे गए टेक्स्ट को तो स्मॉल कर देगा और स्मॉल लेटर में लिखे गए टेक्स्ट को कैपिटल लेटर में चेंज कर देगा। ठीक है फ्रेंड, तो ये है जो कि केस के अंदर आप परिवर्तन कर सकते हो। तो हम इसको देखते हैं दोबारा से, टेक्स्ट के केस में परिवर्तन करना। किसी भी जो टेक्स्ट है उसके केस में कैसे परिवर्तन कर सकते हैं, या तो अपर लेटर कर सकते हो, दैट मीन्स सारे कैपिटल में हो जाए, या फिर लोअर लेटर कर सकते हो, सारे के सारे जो है वो स्मॉल लेटर में हो जाए, या फिर जो है आप टाइटल केस कर सकते हो जिसमें पहला लेटर कैपिटल हो जाए और बाकी के सारे लेटर स्मॉल हो जाए। ठीक है, तो इसके अंदर हम क्या करेंगे, हमें फॉर्म, हम पहले तो उस वर्ड को सेलेक्ट कर लेंगे जिसको हमें चेंज करना है, उस सेंटेंस को, उस पैराग्राफ को या उस टेक्स्ट को हम सेलेक्ट कर लेते हैं। ठीक है, उसके बाद हम क्या करेंगे, फॉर्मेट पे क्लिक करेंगे, मेन्यू बार जाएंगे, मेन्यू बार में हमें फॉर्मेट मिलेगा, उस फॉर्मेट में हम क्लिक करेंगे, फिर चेंज केस में क्लिक करके कोई भी ऑप्शन का हम चयन कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इसमें क्या आएगा, सेंटेंस केस। सेंटेंस केस में क्या होगा, वाक्य का प्रथम अक्षर बड़ा और बाकी के सब अक्षर छोटे हो जाएंगे। ठीक है, इसमें क्या होगा, वाक्य जो है, सेंटेंस जो है, उसका पहला अक्षर तो बड़ा हो जाएगा और बाकी के सारे अक्षर छोटे हो जाएंगे। ठीक है, दूसरा आएगा लोअर केस। इसमें क्या होगा, सारे अक्षर जो है वो स्मॉल लेटर में परिवर्तित हो जाएंगे। ठीक है, लोअर केस में अगर आपने कोई सेंटेंस लिख रखा है फ्रेंड, वो सारे के सारे लेटर जो है वो स्मॉल लेटर में परिवर्तन हो जाएंगे। फिर आएगा अपर केस। अपर केस में क्या होगा फ्रेंड, सारे अक्षर जो है वो कैपिटल लेटर में चेंज हो जाएंगे। ठीक है, अपर केस, अपर केस में क्या होगा फ्रेंड, सभी अक्षर जो है कैपिटल लेटर में चेंज हो जाएंगे। फिर आएगा है टाइटल केस। टाइटल केस में क्या होगा फ्रेंड, वाक्य का जो प्रथम अक्षर है वो कैपिटल हो जाएगा और बाकी के सारे अक्षर जो है वो स्मॉल हो जाएंगे। फिर हम बात करेंगे टोगल केस की। टोगल केस में क्या होगा दोस्तों, कैपिटल लेटर में लिखे गए टेक्स्ट को स्मॉल और स्मॉल लेटर में लिखे गए जो टेक्स्ट हैं उनको कैपिटल लेटर में ही चेंज कर देता है। टोगल केस, टोगल केस क्या करता है दोस्तों, जिस चीज को आपने कैपिटल में लिख रखा है उसको तो ये स्मॉल बना देगा और जिसको आपने स्मॉल में लिख रखा है दोस्तों उसको ये कैपिटल बना देगा। ठीक है, तो ये चीजें होती है इसके अंदर।
क्लियर है दोस्तों? अब हम बात करते हैं how to create a header and footer. आप हेडर एंड फुटर कैसे क्रिएट कर सकते हैं? तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, व्यू से हेडर फुटर पर क्लिक करेंगे और हेडर बनाने के लिए हेडर एरिया में टेक्स्ट या ग्राफिक्स डाल सकते हैं। हेडर बनाने के लिए आप हेडर में क्या कर सकते हो, टेक्स्ट लिख सकते हो या कोई भी ग्राफिक्स है वो डाल सकते हो। How to create a header and footer. तो व्यू से क्या करोगे आप, हेडर और फुटर पे क्लिक करोगे। हेडर बनाने के लिए हेडर एरिया में टेक्स्ट या ग्राफिक्स है उसको डाल सकते हो आप, उसको आप लिखोगे वहां पे और वो आपका हेडर बन जाएगा। इसके लिए इसमें क्या क्या डाल सकते हैं, insert page number, insert date, insert time, insert number of page, insert number of page, ये सब चीज़ आप इसमें ऐड ऑन कर सकते हैं। कौन कौन से, insert page number, insert date, insert time, insert number of page जो है, ये सब चीज़ें आप इसमें इन्वॉल्व कर सकते हैं। तो ये है how to create a header and footer. तो इसमें क्या होगा, व्यू में हेडर फुटर पर क्लिक करोगे और हेडर बनाने के लिए आपको हेडर एरिया में जो है टेक्स्ट या ग्राफिक्स को डालते हैं। ठीक है, फिर आता है फाइल का जो नाम है या ऑथर का नाम देने के लिए इंसर्ट ऑटो टेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। क्या करते हैं, फाइल का नाम या ऑथर का नाम देने के लिए इंसर्ट ऑटो टेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। फुटर बनाने के लिए सेम स्टेप है, बस हेडर की जगह हमें फुटर को सेलेक्ट करना है। ठीक है दोस्तों, हमने जब हेडर बनाने के लिए क्या करना है दोस्तों, इसको समझो आप। जैसे हमने एक पूरा पेज लिया, उस पेज के ऊपर हमें कुछ चीजें लिखनी है, ठीक है, कोई ग्राफिक्स ऐड करना है, तो हम उस पे उसको सेलेक्ट कर लेंगे। फिर हम व्यू मेन्यू में जाकर हेडर पे क्लिक करेंगे और हेडर में जाकर हम इंसर्ट कर सकते हैं पेज नंबर, डेट या जो है इंसर्ट नंबर ऑफ पेज, इन सब चीज़ों को हम वहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे हम इंसर्ट पे क्लिक करेंगे तो हेडर किसको कहते हैं दोस्तों, पेज का ऊपरी वाला हिस्सा। तो वो हेडर जो है वो पेज के ऊपरी वाले हिस्से में प्रिंट होके आ जाएगा दोस्तों। ठीक है, फिर हमारे पास एक ऑप्शन आता है फुटर का। इसमें क्या होगा कि पेज का नीचे वाला हिस्सा, नीचे वाले हिस्से के अंदर अगर हमें कोई पेज नंबर ऐड करना है, कोई ग्राफिक्स ऐड करना है, तो हम क्या करेंगे, उसको सेलेक्ट कर लेंगे दोस्तों। सेलेक्ट करने के बाद हम व्यू मेन्यू में जाकर फुटर पर क्लिक करेंगे और हम फुटर के अंदर हमें जो चीज़ें ऐड ऑन करनी है उसको हम वहाँ पे ऐड कर सकते हैं दोस्तों। तो ये क्लियर हो गया कि how to create a header and footer. तो इसके लिए आपको मेन्यू जो पूछा जाएगा ना फ्रेंड, वो याद रखना, व्यू मेन्यू मेन्यू में जाना है और वहाँ पे आपको हेडर बनाने के लिए हेडर एरिया में टेक्स्ट या जो ग्राफिक्स है उसको डालते हैं वो सेलेक्ट करना है। फिर इंसर्ट मेन्यू, इंसर्ट में जाकर हम वहाँ पे page number, date and time को सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर फाइल का जो नाम या ऑथर का इंसर्ट कर सकते हैं, वो ऑटो टेक्स्ट पर हम क्लिक करेंगे तो वो सब चीज़ें इसमें इंसर्ट हो जाएगी। हमें जो जो चीज़ें ऐड करनी है वो हम हेडर और फुटर के अंदर ऐड कर पाएंगे।
Insert a picture from clip art, हमें कोई पिक्चर जो है वो इंसर्ट करनी है फ्रॉम क्लिप आर्ट, जहाँ क्लिप आर्ट, क्लिप आर्ट से, ठीक है, जहाँ क्लिप आर्ट लगाना है उस स्थान पर हम पहले क्लिक करेंगे, कर्सर को ले जाते हैं जहाँ पे हमें जो है कर्सर क्लिप आर्ट, जहाँ पे हमें जो है कोई पिक्चर इंसर्ट करनी है वहाँ पे हम क्लिक करेंगे और वहाँ पे क्लिप, क्लिप आर्ट लगाना है वहाँ पे हम क्लिक करके क्या करेंगे, कर्सर को पहले ले जाएंगे। इंसर्ट क्लिप आर्ट पर क्लिक करके चित्र में क्लिक करते हैं, ठीक है। फिर हम क्या करते हैं, इंसर्ट करते हैं क्लिप आर्ट और वहाँ पे जो क्लिक करके जो एक चित्र है उस पर क्लिक करेंगे जो चित्र हमें इंसर्ट करना है। क्लिप गैलरी से पिक्चर सेलेक्ट करते हैं और उसके बाद हम क्लिप आर्ट को में बंद कर देते हैं, ठीक है। हमने पिक्चर सेलेक्ट कर लिया, अब हमने क्लिप आर्ट को बंद कर दिया है और हमारा जो पिक्चर है जहाँ पे हमने पहले कर्सर पे, जहाँ पे पहले हमने क्लिक किया था वहाँ पे हमारा जो पिक्चर है वो पहुंच चुका है दोस्तों, ठीक है। वापस से इस चीज़ को देखो, how to insert a picture from clip art. तो हमें क्या करना है, हमें एक क्लिप आर्ट लगाना है। तो हमें ये पूरा टेक्स्ट, ये पूरा डॉक्यूमेंट है, देखो, ठीक है, ये पूरा डॉक्यूमेंट है, हमें यहाँ पे लगाना है क्लिप आर्ट। तो हम यहाँ पे पहले माउस से क्लिक कर देंगे, ठीक है। जैसे हमने यहाँ पे क्लिक किया, फिर हम इंसर्ट क्लिप आर्ट पर क्लिक करेंगे। हमने इंसर्ट क्लिप आर्ट पर क्लिक किया और यहाँ पे हमारे पास जो है पिक्चर्स आ चुके हैं। अब हमने जो है उस पिक्चर को सेलेक्ट कर लिया है, हमें जो पिक्चर चाहिए, और उस पिक्चर को सेलेक्ट करने के बाद में हमने क्लिप आर्ट को ओके कर दिया या बंद कर दिया। जैसे हमने बंद किया तो हमारा क्लिप आर्ट उस पेज में उस जगह पर आ गया जिस जगह पर हमारा कर्सर था। क्लियर है दोस्तों? कीबोर्ड के जो शॉर्टकट कीज होते हैं ना दोस्तों, अब हम उनके बारे में देखेंगे। यहाँ पे क्या होता है कि हम जो ये ऑप्शन है, ये बहुत ज़्यादा जो एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछे जाने वाले होते हैं दोस्तों, जो ये कीबोर्ड के जो ऑपरेशन है होते हैं इनके थ्रू क्या होता है, ठीक है। आपको ये पूछा जाएगा जैसे कंट्रोल एन है, कंट्रोल एन के थ्रू आप क्या कर सकते हो, तो आपको पता होना चाहिए कि कंट्रोल एन के थ्रू आप एक जो है न्यू डॉक्यूमेंट को क्रिएट कर सकते हो। एक नई ब्लैंक और टेम्पलेट आधारित फाइल को बनाने के लिए आपको कंट्रोल एन करना पड़ता है, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या देखने वाले हैं दोस्तों, हाँ, जो कीबोर्ड के जो ऑपरेशन है उनके बारे में, टूल का नाम, वो क्या-क्या काम करेगा और उसका जो है विवरण, उसका पूरा डिटेल हम यहाँ पे देखने वाले हैं, ठीक है। तो पहला आता है control N. Control N, N का मतलब होता है न्यू डॉक्यूमेंट। तो कंट्रोल एन के through you have to open या you have to create a new document, ठीक है। तो उसके लिए आपको फाइल मेन्यू में न्यू में जाके क्लिक नहीं करना पड़ेगा। आपको अगर डायरेक्ट शॉर्टकट की पता है Ms word की कंट्रोल एन, तो आप कंट्रोल एन पर क्लिक करके भी आप डायरेक्टली उसी ऑप्शन पर जा सकते हैं। इससे आप न्यू डॉक्यूमेंट को ऐड कर सकते हैं, ब्लैंक कर सकते हो या टेम्पलेट, आपको जो भी चाहिए आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं दोस्तों।
क्लियर हुआ? कंट्रोल एन के through you have to create a new document blank और टेम्पलेट इंक्लूडिंग टेम्पल टेम्पलेट, ठीक है, तो आप उसको कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है कंट्रोल ओ। कंट्रोल ओ के through open a document. Control और ओ बटन पे क्लिक करोगे तो ओ का मतलब ओपन से रिलेटेड है, तो कंट्रोल ओ क्लिक करने पर आप एक जो है न्यू डॉक्यूमेंट को ओपन कर सकते हैं। आपके पास डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा ओपन का। उसके बाद आप यहाँ पे कोई भी फाइल को सेलेक्ट कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। जैसे आप उस फाइल को सेलेक्ट करोगे तो वो फाइल जो है आपकी ओपन हो जाएगी। नेक्स्ट है कंट्रोल एस, सेव के लिए। सेव करना है अगर आपको कोई फाइल तो आप कंट्रोल एस करोगे। देखो, ठीक है, इस ये जो याद करना बहुत ज़्यादा इजी है क्योंकि दोस्तों इसमें जो भी नाम है ना वो उसके अकॉर्डिंग ही दिया गया है, तो आपको जो है इतना डिफिकल्ट नहीं होगा। जैसे control N open to new document, ठीक है। फिर आपके पास ऑप्शन आता है, दूसरा ऑप्शन क्या आता है, कंट्रोल ओ। कंट्रोल ओ के थ्रू आप कोई डॉक्यूमेंट को ओपन कर पाओगे, ठीक है। फिर आता है कंट्रोल एस। कंट्रोल एस के थ्रू क्या होगा दोस्तों कि आप किसी फाइल को जो है सेव कर पाओगे। आपने कोई डॉक्यूमेंट पर भी काम किया, डॉक्यूमेंट पे काम करने के बाद में आपने कंट्रोल एस कर दिया। जैसे ही आपने कंट्रोल एस किया दोस्तों तो वो फाइल जो है आपका आ, सेव हो जाएगा, ठीक है। आप उसको कोई भी नाम देकर उस फाइल को और उस और कोई भी जगह पे आप उस फाइल को सेव कर सकते हो। इसके लिए आपको फाइल मेन्यू में जाकर सेव बटन पर क्लिक करने की जरूरत नहीं है, डायरेक्टली आप उसी टैग उसी डॉक्यूमेंट के ऊपर कंट्रोल एस करोगे। कंट्रोल के साथ में एस को दबाना है, कंट्रोल प्लस एस का मतलब होता है कंट्रोल के साथ में एस को दबाना। जैसे ही आपने एस को दबाया तो आपके पास में एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा और उस डायलॉग बॉक्स के अंदर आप वहां पे उस फाइल का नाम और उस फाइल की लोकेशन सेट करके सेव कर सकते हैं दोस्तों। क्लियर है? फिर आता है मेल रिसिप्ट। मेल रिसिप्ट क्या होता है? डॉक्यूमेंट को ईमेल सेंड करना। जो आपने डॉक्यूमेंट बनाया है दोस्तों उस डॉक्यूमेंट को डायरेक्टली आपको ईमेल करना है, तो आप मेल रिसिपेंट में क्लिक करेंगे। फिर आता है कंट्रोल पी। देखो मैंने आपको ये अभी प्रिंट का जो ऑप्शन बताया था, मैंने उस टाइम भी आपको इसके ऊपर डिस्कस किया था कि आपको फाइल मेन्यू में जाकर प्रिंट पे क्लिक ना करके आपके पास दूसरा ऑप्शन ये भी होता है कि आप कंट्रोल को दबाएं और उसके साथ में पी बटन को दबाएं। जैसे ही आप कंट्रोल और पी बटन को दबाएंगे तो आपको जो है प्रिंट वाला जो डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा और ये जो आप फाइल पे काम कर रहे हैं उसी फाइल पे ये डायरेक्टली ओपन कर देगा। तो ये वर्तमान फाइल को सेलेक्ट करके प्रिंट देना है, ठीक है। फिर आपने जो अभी फाइल को प्रिंट देना है उस फाइल को आपने ओपन कर रखा है, आपने कंट्रोल पी किया, वो डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया। अब आपके पास नेक्स्ट काम क्या रहेगा कि अब आप उस चीज़ को सेलेक्ट करोगे। पेज को सेलेक्ट करना है, रेशियो सेलेक्ट करना है, पेज की सेटिंग करनी है, प्रिंटर की सेटिंग करनी है, प्रिंटर सेलेक्ट करना है। इन सब चीज़ों को सेलेक्ट करने के लिए आपके पास डायलॉग बॉक्स डायरेक्ट ओपन हो गया। अब वहां पे आप सेलेक्ट करके और आप प्रिंट पे जैसे क्लिक करोगे फ्रेंड तो वो आपका जो है प्रिंट हो जाएगा।
नेक्स्ट है control plus F two. Control F two क्या होता है? प्रिंट प्रीव्यू। जो आपको प्रिंट करना है दोस्तों, जब फाइल को प्रिंट करना है तो उससे पहले वो कैसे दिखाई देता है, ये बहुत ज़रूरी है। तो इसके लिए आपका पास क्या ऑप्शन होता है, कंट्रोल प्लस जो फंक्शन की होती है हमारे पास F1 से लेकर F12, F12 में से हमें F2 को प्रेस करना है, ठीक है, प्रिंट का प्रीव्यू देखने के लिए। ये क्यों करना होता है दोस्तों, ये देखो, ये समझने की कोशिश करो कि जो पेज है वो पूरे पेपर के ऊपर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, कहीं से पेपर से कोई पेज कट तो नहीं रहा है, ठीक है। जो पेज का अलाइनमेंट है वो तो पूरा सेट है। अलाइनमेंट का मतलब लेफ्ट राइट, जो ऊपर नीचे है वह वहाँ पे जो मैटर हमने लिखा है वो पूरा सेट तो है। कोई वाटर मार्क हमें ऐड करना है तो हम यहाँ पे अपने अकॉर्डिंग देख के, प्रीव्यू को देख के सेट कर सकते हैं। फिर हमें ये देखना है कि जो पेपर के अंदर जो पैराग्राफ हमने लिखा है उसके ऊपर कोई ज़्यादा गैप तो नहीं है, कहीं पे कोई वर्ड है जो ढंग से लिखा हुआ तो है ना। तो इन सब चीज़ों को देखने के लिए हमें क्या करना पड़ता है, पहले प्रिंट देने से पहले प्रीव्यू देखना पड़ता है। बिना प्रीव्यू देखे अगर हम प्रिंट दे देंगे और तो हमें पता नहीं चलेगा कि प्रिंट कैसा आएगा। हो सकता है कि हमें अगर उसमें मार्जिन सेट करना हो, हो सकता है कोई प्रिंट चार पेजों का हो, उसको हम एक पेज में सेट कर सकते हैं या दो पेज में सेट कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ें हमें प्रीव्यू देख के ही अंदाज़ा लगा सकते हैं। तो कंट्रोल प्लस एफ टू के थ्रू हम प्रिंट प्रीव्यू कर सकते हैं। जब फाइल को प्रिंट करना है तो उसे हम कैसे दिखाई देगा उसको हम पहले देख सकते हैं और हम उसको फिर प्रिंट दे सकते हैं फ्रेंड, ठीक है। तो इसके लिए क्या ऑप्शन है आपके पास शॉर्टकट की, कंट्रोल प्लस एफ टू। फिर हमारे पास ऑप्शन आता है एफ सेवन। एफ सेवन के थ्रू हम क्या कर सकते हैं दोस्तों, स्पेलिंग एंड जो ग्रामर है उसको चेक कर सकते हैं। जो हमारा डॉक्यूमेंट है फ्रेंड, उस डॉक्यूमेंट के अंदर स्पेलिंग और ग्रामर जो है उसको हम चेक कर सकते हैं एफ सेवन के थ्रू, ठीक है। एक स्पेलिंग या एक ग्रामर जो लिख रखा है हमने, एक पूरे डॉक्यूमेंट के अंदर हमने पूरा डॉक्यूमेंट टाइप किया हुआ है, उस डॉक्यूमेंट के अंदर हमें ग्रामर की कोई मिस्टेक है या कोई स्पेलिंग की मिस्टेक है तो उसको हमें चेक करना है। तो हम क्या करेंगे, सिंपल, मतलब ये देखो आप कंप्यूटर कितना एडवांस हो गया है, कितनी चीज़ों को वो समझ रहा है। आपने एफ सेवन पे प्रेस किया, ये आपको एरर दिखा देगा कि यहाँ पे जो है वो ग्रामिक, ग्रामेटिकल एरर है या यहाँ पे जो है स्पेलिंग जो है गलत लिखा हुआ है। क्योंकि क्या होता है यार, ह्यूमन एरर है। आप किसी भी वर्ड में अपना जो लेटर टाइप कर रहे हो या कोई डॉक्यूमेंट क्रिएट कर रहे हो उसके अंदर आपसे गलती हो सकती है, लेकिन कंप्यूटर जो है वो आपकी गलती को बता देगा और आपको उस गलती को सुधारने का मौका भी देगा, ठीक है। तो हमने अभी तक क्या क्या चीज़ें पढ़ी है, हमने अभी देखा है दोस्तों कंट्रोल एन। तो कंट्रोल एन के through you have to create a new document. वो ब्लैंक भी हो सकता है, टेम्पलेट भी हो सकता है, आप अपने अकॉर्डिंग उसको सेलेक्ट कर सकते हो दोस्तों। तो कंट्रोल एन का जो ऑप्शन है, अगर आपसे पूछा जाएगा एग्जाम के अंदर कि कंट्रोल एन से क्या होता है, तो आप बोलोगे कंट्रोल एन का यूज जो है हम न्यू डॉक्यूमेंट को क्रिएट करने के लिए करते हैं। नेक्स्ट आता है कंट्रोल ओ। कंट्रोल ओ के थ्रू क्या होता है दोस्तों, कंट्रोल ओ के थ्रू आप किसी भी डॉक्यूमेंट को ओपन कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। आपने कोई फाइल ओपन करनी है तो आप कंट्रोल ओ के थ्रू उस फाइल को ओपन कर सकते हो। फिर आता है कंट्रोल एस। कंट्रोल एस के थ्रू क्या होगा दोस्तों, आपने कोई फाइल पे काम कर लिया है, अब आप चाहते हो कि वो फाइल आप सेव कर दो जो, तो उसके लिए आपको पहले जो है फाइल की ड्राइव को सिलेक्ट करना पड़ेगा, फिर आप उस फाइल में नाम दोगे और उस फाइल पे आपको सेव कर दोगे। तो उसके लिए पहले आपको कंट्रोल एस करना पड़ेगा। कंट्रोल एस करने पर एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। उस डायलॉग बॉक्स के अंदर आप लोकेशन और फाइल का नेम सेलेक्ट करके सेव कर सकते हो। फिर आती है बात मेल रिसिपेंट की। मेल रिसिपेंट क्या होता है फ्रेंड, अगर आपने कोई डॉक्यूमेंट टाइप किया हुआ है और उस डॉक्यूमेंट को आपको डायरेक्ट मेल करना है तो आप मेल रिसिपेंट पे क्लिक करके उस फाइल को मेल कर सकते हो, ठीक है। फिर बात करते हैं कंट्रोल पी। कंट्रोल पी के थ्रू आप किसी भी फाइल को प्रिंट कर सकते हो दोस्तों। क्या होगा, आपने कोई फाइल जो वर्तमान में आप काम कर रहे हो उस फाइल को आपने सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद में आपने कंट्रोल पी किया। जैसे आपने कंट्रोल पी किया तो आपके पास वो डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया जिसमें जो है आप अपने प्रिंट की सेटिंग्स को कर सकते हो। आपने उस सेटिंग को सेट किया और सेटिंग सेट करने के बाद में आपने प्रिंट पे क्लिक कर दिया। जैसे आपने प्रिंट पे क्लिक किया वो फाइल आपकी प्रिंट होके आ जाएगी, ठीक है। फिर हम बात करते हैं control F two. Control F two क्या होगा, print preview. Control F two के थ्रू आप क्या कर सकते हो, किसी भी फाइल को या प्रिंट को का प्रीव्यू देख सकते हो। ये क्या होता है दोस्तों, आपको कोई भी फाइल जो है प्रिंट करने से पहले आपको ये दिखाता है कि ये फाइल कैसे प्रिंट होके आएगा, ये फाइल जो है वो कैसे प्रिंट होके आएगा ये आपको दिखाता है। कंट्रोल प्लस एफ टू, तो ये क्या होता है, प्रिंट प्रीव्यू होता है। जो भी फाइल को प्रिंट करना है उसके पहले आपको ये दिखा देगा कि जो ये आपका फाइल है वो इस टाइप से शो कर रहा है और ये इस टाइप से प्रिंट देने पर ये फाइल जो है ऐसे आएगा। क्लियर है दोस्तों, फाइल को प्रिंट करोगे और उससे पहले आप उसको देख पाओगे। फिर आती है बात एफ सेवन की। एफ सेवन क्या होता है, एफ सेवन एक फंक्शनल की है। इसके थ्रू आप क्या कर सकते हो, आपने जो डॉक्यूमेंट तैयार किया है दोस्तों उस डॉक्यूमेंट के अंदर कहीं स्पेलिंग या ग्रामर की अशुद्धि या एरर तो नहीं है, उसको आप फाइंड करने के लिए आप क्या करोगे, आपको केवल सिंपल एफ सेवन पे क्लिक करना है और ये जो है पूरा डॉक्यूमेंट आपका रीड आउट करेगा, चेक करेगा और जहां पे एरर होगी वो आपको बताएगा। नेक्स्ट है कंट्रोल एक्स। कंट्रोल एक्स क्या होता है दोस्तों, कट एडिट मेन्यू। इसके थ्रू आप किसी भी चीज को कट कर सकते हो। वर्तमान डॉक्यूमेंट में से कोई भी डेटा को कट करने के लिए आप कंट्रोल एक्स का प्रयोग करते हो। देखो, आपने कोई सेंटेंस या आपने कोई पैराग्राफ लिखा हुआ है, आप चाहते हो वो पैराग्राफ यहां से कट हो जाए और जो है इस डॉक्यूमेंट के एंड में ऐड हो जाए, ठीक है, तो आप क्या करोगे, कंट्रोल एक्स करोगे। जैसे ही आपने कंट्रोल एक्स किया दोस्तों, वो जो पैराग्राफ है वो वहाँ से पूरा का पूरा कट हो जाएगा, ठीक है। पूरा का पूरा कट हो जाने के बाद आप जो है उस पेज के एंड में आओगे और वहाँ पे जाके आप कंट्रोल वी करोगे। कंट्रोल वी करने से वो चीज़ वहाँ पे पेस्ट हो जाएगी, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपको ऐसे ही पूछ सकता है कि how to cut a sentence paragraph या how to move a data in your like current page, ठीक है। तो उसके लिए भी ये सेम चीज़ होगा, मूव करना, कट करना, both are same thing. Control X के थ्रू आप डेटा को कट करके दूसरी जगह में पेस्ट कर रहे हो, उसी को ही मूव करना कहते हैं दोस्तों, ठीक है। क्लियर है आपको? फिर आती है बात कंट्रोल सी की। कंट्रोल सी से क्या होगा, कॉपी होगा। कंट्रोल सी से क्या होगा, कॉपी होगा। किसी भी टेक्स्ट को सेलेक्ट करके आप कॉपी कर सकते हो, ठीक है। आपने किसी भी टेक्स्ट को सेलेक्ट किया और सेलेक्ट करके आपने कंट्रोल सी किया तो वो टेक्स्ट क्या है, कॉपी हो गया है, ठीक है। वो टेक्स्ट क्या है, कॉपी हो गया है। अब आप जो है उस टेक्स्ट को आपकी मर्जी के अकॉर्डिंग जहां पे भी आप पेस्ट करना चाहते हो तो वो पेस्ट हो जाएगा। इसमें क्या होता है, आपका टाइम बचता है फ्रेंड। एक ही चीज को आपको दो बार टाइप या तीन बार या दस बार जो पेस्ट करना है उसमें टाइप करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपने एक बार टाइप कर लिया, उसी को आप कॉपी करते रहो और आप मैनी टाइम उस चीज़ को पेस्ट कर सकते हो। उससे आपको बार बार जो है रिपीटेशन वर्क जो है टाइपिंग का वो नहीं करना पड़ता है। तो आप ये देख लो, बहुत इजी फंक्शन है सॉफ्टवेयर के कंप्यूटर के अंदर, जिसके थ्रू एम एस कंप्यूटर में Ms word में, जिससे जो है आपका ये बहुत टाइम सेविंग है और बहुत जो है आपका टाइम जो बहुत जो एक्यूरेसी के साथ भी काम करता है। होता क्या है देखो, अगर आप किसी चीज़ को बार बार टाइप करोगे तो हो सकता है फ्रेंड कि आपने पहली बार सही लिखा, दूसरी बार आपने कोई वर्ड गलत लिख दिया, तीसरी बार टाइप करोगे उसी चीज़ को तो उसमें कुछ ना कुछ चेंजेस आ सकते हैं। लेकिन अगर आपने पहली बार लिख के उसको चेक कर लिया और उसी को कॉपी कर रहे हो तो आप जितनी बार भी पेस्ट करोगे ना दोस्तों, वो हमेशा सही ही होगा। कंट्रोल वी, कंट्रोल वी का मैंने आपको पहले ही बता दिया कि आप किसी भी टेक्स्ट को कॉपी करके कंट्रोल वी करके कंट्रोल वी करके पेस्ट कर सकते हो। किसी भी टेक्स्ट को कॉपी या कट करके कंट्रोल वी करोगे तो वो टेक्स्ट जो है वो पेस्ट हो जाएगा। कंट्रोल जेड अंडू करने के काम आता है। अंतिम आदेश जो आपने दिया, जो दिया है, कमांड जो दिया है, उसको ये विफल, उसको चेंज कर सकते हैं। आपने अभी कुछ किया, उसके बाद आपको लगा कि ये मुझे नहीं करना था, तो आप कंट्रोल जेड कर दोगे तो आप वापस पहले जैसी सिचुएशन पे आ जाओगे दोस्तों। रीडू, कंट्रोल वाई, ये क्या होगा, अंडू। अगर आपने वापस अंडू कर दिया है, उसको वापस से चेंज करना चाहते हो तो आप कंट्रोल वाई करो, रीडू, तो उससे आप वापस जो है पहले वाले पेज में आ जाओगे दोस्तों।
कंट्रोल के, कंट्रोल क्या के क्या होता है, हाइपर लिंक क्रिएट करना, न्यू हाइपर लिंक क्रिएट कर सकते हो। कंट्रोल के के थ्रू आप जो है न्यू हाइपर लिंक क्रिएट कर सकते हो। इसमें आप नया जो है हाइपर लिंक बना सकते हो, किसके थ्रू, कंट्रोल के के थ्रू। फिर आता है जूम। जूम क्या होता है, वर्तमान डॉक्यूमेंट में डिस्प्ले को 10 से 400% तक घटा और बढ़ा सकते हो। आप जो है डॉक्यूमेंट में जो डिस्प्ले होता है उसको 10% से लेकर 400% तक घटा भी सकते हो और बढ़ा भी सकते हो। ये क्यों करते हैं फ्रेंड, अगर हमें कुछ चीज़ें पढ़नी है तो हम उसको अपने अकॉर्डिंग जूम कर सकते हैं। हमें कुछ चीज़ें कम, कम, कोई चीज़ पहले से ऑलरेडी बड़ी है तो हम उसको जूम इन कर सकते हैं। तो ये जूम इन जूम आउट का फीचर होता है इसके अंदर, जिसके थ्रू आप किसी भी टेक्स्ट को जूम करके या जूम इन करके देख सकते हो। F one high help topic होता है एंड टिप्स होता है। एफ वन क्या होता है, हेल्प के लिए होता है, जिसे हमें सहायता मिलती है। हमें कोई भी डॉक्यूमेंट या किसी भी सॉफ्टवेयर के ऊपर अगर हम काम कर रहे हैं, अभी हम Ms word की बात कर रहे हैं, तो उसके अंदर हम अगर हमने एफ वन को प्रेस किया तो ये एफ वन के प्रेस करने पर हेल्प का ऑप्शन ओपन हो जाएगा और उसके अंदर ये पूरी जो मैनुअल होगी इसकी Ms word की वो इंक्लूड होगी। इसमें आप ये देख सकते हो कि कोई भी फंक्शन कैसे प्ले करना है उसकी डिटेल जो है आपको इसके अंदर मिल जाएगी। फिर हम बात करते हैं बोल्ड। बोल्ड कैसा होता है, कंट्रोल और बी। कंट्रोल और बी को अगर आप प्रेस करोगे तो वो बोल्ड हो जाएगा। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें पहले टेक्स्ट को सेलेक्ट करना पड़ेगा, उसको बोल्ड। बोल्ड क्या होता है, मतलब ये लिखा है मैंने बी, अब मेरे को इसको गहरा करना है, मतलब इसको हाईलाइट करना है, बोल्ड करना है मेरे को इसको। अब ये देखो ये बहुत ज़्यादा बोल्ड हो गया है, ठीक है। तो इसको करने के लिए हमने अब ये एक ये वर्ड लिखा हुआ और एक ये वर्ड लिखा हुआ है, तो ये बोल्ड वर्ड है, ठीक है। इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, पहले इसको सेलेक्ट करेंगे, इस, इस टेक्स्ट को सेलेक्ट करने के बाद हम कंट्रोल और बी करेंगे तो वो टेक्स्ट क्या होगा, बोल्ड हो जाएगा। फिर आता है इटैलिक। इटैलिक करने के लिए एक इटैलिक एक फॉन्ट, एक स्टाइल है, फॉन्ट नहीं, ये एक स्टाइल है टेक्स्ट को इटैलिक करने के लिए काम आता है। जैसे एक ये लिखा हुआ है बी और एक ये लिखा हुआ है बी, ये इटैलिक हो गया, ठीक है। इस इसको करने के लिए आपको क्या करना है दोस्तों कि आपको उस पहले वर्ड को सेलेक्ट करना है, उस पैराग्राफ को सेलेक्ट करना है, उस सेंटेंस को सेलेक्ट करना है जिसको आपको इटैलिक करना है, उस पूरे पेज को सेलेक्ट करना है। अगर आप चाहते हो पूरा पेज इटैलिक हो जाए तो आप उस पूरे पेज को सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद आप कंट्रोल आई करेंगे। कंट्रोल आई करते ही वो पूरा का पूरा डेटा जो है आपका इटैलिक में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। एक बार हम इसका क्विक रिव्यू करते हैं। कंट्रोल एक्स किस काम आता है, किसी भी टेक्स्ट को कट या मूव करने के काम आता है। आप पहले टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे, फिर आप कंट्रोल एक्स करेंगे तो वो जो टेक्स्ट है वो वहां से कट हो जाएगा।
फिर अब बात करते हैं कंट्रोल सी की। कंट्रोल सी के द्वारा आप किसी भी टेक्स्ट को कॉपी कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको पहले टेक्स्ट को सेलेक्ट करना पड़ेगा और उसके बाद आप उस टेक्स्ट को कॉपी कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। फिर हम बात करते हैं कंट्रोल we की। कंट्रोल we के थ्रू आप क्या कर सकते हो, किसी भी टेक्स्ट को पेस्ट कर सकते हो। अगर आपने कोई डेटा पहले से कॉपी कर रखा है या आपने कोई डेटा पहले से कट कर रखा है, अब आप उस डेटा को पेस्ट करना चाहते हो तो कंट्रोल we के थ्रू आप जो है उस डेटा को पेस्ट कर सकते हो। फिर हम बात करते हैं कंट्रोल जेड की। कंट्रोल जेड में क्या होता है, अंडू। जो आपने लास्ट में कमांड दिया है उस कमांड को आप कैंसिल करना चाहते हो तो आप जो है कंट्रोल जेड कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। कंट्रोल जेड के थ्रू उस कमांड को आप कैंसिल कर सकते हो दोस्तों। फिर हम बात करते हैं रीडू की, वो है कंट्रोल वाई। आपने कंट्रोल जेड कर दिया है लेकिन आप चाहते हो कि वापस से मुझे वो चीज़ चाहिए, तो आप कंट्रोल वाई के थ्रू जो अंडू करी हुई कमांड है, जो या अंडू करी हुई जो चीज़ है उसको वापस से आप रीडू कर सकते हो दोस्तों। फिर आता है कंट्रोल एक्स। हाइपरलिंक क्रिएट करने के लिए फ्रेंड आपको कंट्रोल के पर क्लिक करना पड़ता है। जैसे आप कंट्रोल के करोगे तो वो जो सेलेक्टेड लाइन है, पहले आप सेलेक्ट करोगे लाइन को, उस सेलेक्टेड लाइन पे हाइपरलिंक क्रिएट हो जाएगा। जूम, जूम क्या होता है दोस्तों, वर्त जो डॉक्यूमेंट है उसको आपको चार दस से लेकर चार सौ तक, देखो ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया हुआ है फ्रेंड कि Ms word के अंदर जूम की कितनी आ, कितन, कितनी क्वांटिटी तक आप या कितनी मात्रा तक आप जूम कर सकते हो, तो आप बोलोगे 400% तक आप जो है इसको जूम कर सकते हो। तो ये क्या होता है, आपने कोई डॉक्यूमेंट लिखा है उसको आपको दिख नहीं रहा है, आप उसको बड़ा करना चाहते हो तो आपको 400% तक जूम करने की फैसिलिटी जो है Ms word प्रोवाइड कराता है। जूम इन क्या है, आपको उसको छोटा करना है तो 10% तक आप उसको जूम इन कर सकते हो दोस्तों। फिर आता है F1, हेल्प टॉपिक या टिप्स प्रदान करता है। इसमें क्या होता है दोस्तों, F1 के अंदर अगर आपने कोई जो डेटा है, अगर आपको जो Ms word के बारे में मैनुअल को पढ़ना है कि मुझे ये सब चीज़ें कैसी होगी क्या, क्योंकि देखो आपको ये सब चीज़ें करने के लिए पहले उसके बारे में नॉलेज लेना पड़ता है, ठीक है। तो आप क्या करोगे, F1 में क्लिक करोगे Ms word के, तो आप उसके हेल्प सेंटर में चले जाओगे और वहां पे आपको सारे शॉर्टकट कीज, सारी चीज़ों का मैनुअल मिल जाएगा, कैसे यूज करना है, क्या कहाँ पे क्या करना है, इन सब के जो मैनुअल है वो F1 के अंदर सेव रहते हैं। तो आप F1 पे क्लिक करोगे तो आप जो है हेल्प मेन्यू में पहुंच जाओगे दोस्तों। फिर आता है बोल्ड, कंट्रोल बी। अगर आपने कोई डेटा को सेलेक्ट किया, उसके बाद आपने कंट्रोल बी किया तो आप उस डेटा को जो है अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हो। कंट्रोल बी करने से वो डेटा आपका बोल्ड हो जाएगा। इसके लिए आपको पहले डेटा को क्या है सेलेक्ट करना पड़ेगा। अगर आप सेलेक्ट नहीं करोगे तो तब तक वो चीज़ें चेंज नहीं होगी दोस्तों।
फिर है इटैलिक। इटैलिक करने का मतलब मैंने आपको बताया था, किसी भी जो ये एक स्टाइल होती है इसको आप इटैलिक कर सकते हो। तो इसके लिए आपको पहले जो है फ्रेंड उस टेक्स्ट को सेलेक्ट करना पड़ेगा और फिर कंट्रोल और आई प्रेस करोगे तो वो जो डेटा है, वो जो डॉक्यूमेंट है या वो जो टेक्स्ट है वो इटैलिक में कन्वर्ट हो जाएगा। अंडरलाइन, कंट्रोल प्लस यू, किसी ये देखो ये मैंने लिख रखा है टेक्स्ट, सेलेक्ट टेक्स्ट को लगातार अंडरलाइन करता है। जैसे मैंने लिख रखा है इसके नीचे मेरे को ये अंडरलाइन करना है, तो ये अंडरलाइन करने के लिए फ्रेंड आपको कंट्रोल और यू का उपयोग करना पड़ेगा। आप जैसे ही कंट्रोल और यू का उपयोग करोगे तो इसमें सेलेक्टेड जो डेटा है आपका दोस्तों वो जो है उसमें अंडरलाइन आ जाएगी और ये तब तक चलती रहेगी जब आप इसको बंद नहीं करोगे। फिर आप बात करते हैं सेंटर, कंट्रोल और ई, सेंटर। जैसे ये पूरा टेक्स्ट लिखा हुआ है, इस टेक्स्ट को आपको यहाँ सेंटर पे लेकर आना है, ठीक है। इस सेंटर पर लेकर आने के लिए आपको फ्रेंड क्या करना पड़ेगा कि आपको जो है कंट्रोल और ई करना पड़ेगा। कंट्रोल और ई करोगे तो आपका टेक्स्ट या जो पैराग्राफ है वो दाएँ और बाएँ से बीच में आ जाएगा और वो बीच में ही आप उसको लिख पाओगे। आप जितना भी डेटा लिखोगे वो ऑटोमेटिकली जो है दोनों पेज के बीच में ही लिखा जाएगा, ठीक है। तो इसके लिए आप करोगे सेंटर, सेंटर के लिए कंट्रोल और ई का प्रयोग करोगे। राइट, अगर आपको सारा डेटा राइट साइड में लिखना है दोस्तों तो आपको कंट्रोल और आर करना पड़ेगा। इससे टेक्स्ट या जो पैराग्राफ है वो आपके राइट साइड में चला जाएगा दोस्तों, ठीक है। फिर हम बात करते हैं जस्टिफाई की। किसकी? जस्टिफाई की। इसके लिए आपको करना पड़ेगा कंट्रोल और जे, टेक्स्ट या पैराग्राफ को बाएँ तरफ करता है। जस्टिफाई में क्या होगा कि जो आपका जो डेटा है वो सारा का सारा बाएँ तरफ लिखा जाएगा, ठीक है। तो अभी हम, हमने देखा कि डेटा को जो है हमने जो टेक्स्ट या पैराग्राफ लिख रखा है, अब जो हमारा डॉक्यूमेंट हम प्रिपेयर कर रहे हैं उसको सेंटर में करना है तो कंट्रोल ई, राइट में करना है तो कंट्रोल आर, लेफ्ट में करना है तो कंट्रोल जे। अब हम देखते हैं फॉन्ट कलर। टेक्स्ट में लिखावट का जो फॉन्ट है उसको हम कलर को हम चेंज कर सकते हैं। जो हमारे फॉन्ट का कलर है फ्रेंड उसको हम चेंज कर सकते हैं। कैसे? फॉन्ट कलर के थ्रू, फॉन्ट कलर का ऑप्शन का यूज करके हम टेक्स्ट के कलर को, जैसे रेड है, ब्लू है, पिंक है, ऐसे बहुत सारे कलर्स हैं इसके अंदर दोस्तों, कंप्यूटर के अंदर, Ms Word के अंदर, तो उसको हम चेंज कर सकते हैं। इससे क्या होता है कि आपके आपने जो वर्ड लिखा है उसको अलग-अलग करके आप हाईलाइट करवा सकते हो, ठीक है। तो उसके लिए आप जो है ये फॉन्ट कलर का यूज करते हैं। फिर हम बात करेंगे draw a table. How to draw a table. Document में आप जहां चाहते हैं वहां पर टेबल क्रिएट कर सकते हैं। इंसर्ट टेबल में जाकर आप अपने अकॉर्डिंग रो एंड कॉलम को सेलेक्ट कर सकते हैं और आप टेबल सेलेक्ट कर सकते हैं। टेबल क्यों सेलेक्ट करते हैं हम बेसिकली दोस्तों, हमें अगर किसी चीज़ के ऊपर डिफरेंशिएट क्रिएट करना है, हमें किसी चीज़ को जो है टेबल के अंदर शो करना है, तो हमें है ना एम एस डॉक के अंदर, Ms word के अंदर जो है एक टेबल की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, टेबल ड्रॉ करेंगे और उसमें हमारे पास ऑप्शन होता है दोस्तों कि हम कितने रो चाहिए और कितने हमें कॉलम चाहिए। उन सब चीज़ों को हम सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद में हम उसको जो क्लिक करेंगे तो जहाँ पे हमने पहले कर्सर से सेलेक्ट कर रखा था उसी जगह पे जो है हमारा एक टेबल जो है वो ड्रॉ हो जाएगा, उसमें उतने कॉलम एंड रो आ जाएंगे और हम उसके अकॉर्डिंग उसमें काम कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो हम एक बार इसका क्विक रिव्यू कर लेते हैं। हमने देखा कि बोल्ड करने के लिए टेक्स्ट को सेलेक्ट करो और कंट्रोल बी करो तो बोल्ड हो जाएगा, ये एक स्टाइल है। इटैलिक क्या है, एक अगेन स्टाइल है। हमने डॉक्यू हमने टेक्स्ट को सेलेक्ट किया और कंट्रोल आई किया तो वो इटैलिक हो गया। अंडरलाइन, हमें किसी वर्ड या डॉक्यूमेंट, किसी वर्ड या टेक्स्ट के नीचे अंडरलाइन करना है तो हम कंट्रोल you करेंगे तो वो अंडरलाइन हो जाएगा। फिर हमें किसी टेक्स्ट को सेंटर पर लेकर आना है, दोनों साइड से, राइट और लेफ्ट से हमें उसको सेंटर में लेकर आना है पूरे डॉक्यूमेंट को। तो हम क्या करेंगे, कंट्रोल और ई करेंगे। कंट्रोल और ई करने पर वो टेक्स्ट जो है वो सेंटर में आ जाएगा, ठीक है। फिर हमें टेक्स्ट को अगर केवल राइट साइड में लिखना है दोस्तों तो हम कंट्रोल और आर करेंगे। कंट्रोल और आर करने पर जो टेक्स्ट है वो सारा का सारा राइट साइड में आ जाएगा। फिर है जस्टिफाई, अगर हम हमें सारा टेक्स्ट और पैराग्राफ को लेफ्ट में करना है तो हम कंट्रोल और जे करेंगे और हमारा सारा का सारा टेक्स्ट या पैराग्राफ जो है वो लेफ्ट साइड में चला जाएगा दोस्तों। फिर हम बात करते हैं फॉन्ट कलर की। टेक्स्ट या लिखावट के कलर को हमें चेंज करना है, ठीक है। हमने जो टेक्स्ट लिखा है या उसको हमें चेंज करना है तो हम जो है फॉन्ट कलर का यूज करके अलग अलग फॉन्ट के अंदर हमारे टेक्स्ट को हम लिख सकते हैं। फिर बात करते हैं हम ड्रॉ अ टेबल। इसमें क्या होगा कि हमें डॉक्यूमेंट में जहां पे भी टेबल चाहिए हम जो है इंसर्ट टेबल पर जाकर जितने हमें रो चाहिए, जितने हमें कॉलम चाहिए उनको हम सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद हम हमारा जो है डॉक्यूमेंट उसके हम जो है जो डॉक्यूमेंट के अंदर हमारा टेबल हम इंसर्ट कर सकते हैं दोस्तों। तो ये रहा हमारा Ms word का सेकंड पार्ट दोस्तों। अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ आप इसको लाइक कर लीजिए फ्रेंड्स, ठीक है। और जो हमारा चैनल है Edu hub online classes, इसको आप सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। इसके अंदर हमने पटवारी से रिलेटेड राजस्थान जीके के लिए राजस्थान कल्चर की क्लास, राजस्थान जिला दर्शन की क्लास और राजस्थान कंप्यूटर के लिए हम Computer ki class भी लगा रहे हैं। तो ये आपको अपकमिंग एग्जाम के अंदर बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है फ्रेंड्स। तो आप प्लीज़ इसको लाइक कर लेंगे और सब्सक्राइब कर लेंगे तो आपको जो है वीडियोस मिलते रहेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। तो आज आपने हमें जो टाइम दिया उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद फ्रेंड्स। आज के लिए हम क्लोज करते हैं। Thank you friends, have a nice day, bye bye.